अजराम वेकुम मैं पिछले लेक्टर में हमने डिस्कुस किया था टाइपस ऑफ और अब तक जो हमने पड़ा है उसमें अगर हम देखें तो हमने एक सीटमेंस के साथ कंप्डूटर को इंस्रेक्शन दीन कि पहले कंप्डूटर को का है कि यह तीन नंबर मुझे चाहिए यह फर्स वेरियेबल में वैल्यू साइन की सेकंड वेरियेबल और उसके बाद सम कैल्कुलेट किया इस तरह का जो स्ट्रक्चर होता है इसको हम बोलते हैं सिक्वेंशल स्ट्रक्चर जिसमें हम क्या है एक सीक्वेंस के साथ कोई भी काम करते हैं सीक्वेंस को फॉलो करते हैं सीक्वेंस को डिस्टरब नहीं कर सकते कि ऐसा नहीं हो सकता कि पहले A और B और 10 और 20 value assign कर दी रहें उसके बार इसको जो है वह variable को declare करें यह possible नहीं क्योंकि पहले हुने declare करने है फिर value assign करनी है फिर some calculate करना है तो यह एक particular sequence है इसको हम बोलते है sequential structure लेकिन कुछ हमारे पास problems हैं जिनमें हम sequential structure को follow नहीं कर सकते हैं For example, अगर हमें एक list given है जिस पे marks लिखे हुए हैं और साथ में आगे status लिखा हुए है और कहा जाता है student के marks given है 50, 60, 40, 30 और हमें कहा जाता है student का आगे status लिखे हैं, student का status pass है या feel अब status हम कैसे लिख सकते हैं किसी condition के base पर, suppose कि हमें कहा जाता है कि जिन student के marks 40 या 40 से greater है, greater than equal 40 है या 40 से equal हैं उनका status लिखे हैं past और जिनका status है 40 से less marks हैं जिनके उनका status लिखे हैं fail तो अब क्या करना पड़ेगा, इदर हमें condition जो है वो use करने पड़ेगी, क्यों? क्योंकि इस condition का answer है या true हो सकता है या false या pass हो सकता है या fail अगर हमें इदर देखें, 50 ये greater than 40 है तो इदर status के आजएगा past 60 greater than 40 है, status क्या आजएगा past 40 हमने कहा था 40 या 40 से greater हो इदर हमारे past 40 है तो status आजएगा past 30 है तो status आजएगा fail मतलब इदर हमने क्या है कोई एक decision लेना होता है और दोनों में से एक वकत में एक statement चलेगी या तो student pass होगा या fail हो अब इस तरह कि जब problem होगी तो उधर हम sequential structure जो है यह use नहीं कर सकते हैं तो इसका alternation हमारे पास क्या है conditional structure इस तरह के problems के लिए हम जो structure बढ़ेंगे वो है conditional structure जिदर हम कोई भी conditional लगाते हैं और उस condition की base पे decision लेते हैं तो यह हमारे पास conditional structure sequential structure में क्या है एक sequence के साथ काम किया रहते हैं जिबकि जो हमारे पास conditional structure है उसमें हम किसी condition की base पे कोई decision लेते हैं इसको हम decision making structure भी बोलते हैं क्यों क्योंकि इसमें को condition given होती है और उस condition की base पे हम फैसला करते हैं कि answer क्या होगा true होगा false होगा pass होगा यह fail होगा तो इस lecture में हमें देखा कि sequential structure क्या होगा next lecture में हम conditional structure की जो further types हैं उनको discuss करेंगे तो next lecture के लिए राफिस